नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपकी वोस्ट रचनी और आज हम बात कहने वाले हैं आपकी साथ रोहित सर्दाना की संपत्ति के लिए रोहित सर्दाना जिनका सुभा नीधन हो गया हार्ट टेक आने की वजह से सामने आई की खबर कि उन्हें करोना पॉजिटीव भी पाया गय और आज अचानक सुभा चार बजन की हालत काफी जादा खराब गया और उसके बाद वेंटिलेटर पर रखा गया लेकिन कुछ पल बाद खबर आए कि उनका निधन हो गया निधन के छीग बाद उनसे जूड़ी तमाम खबरे शोचल मीडिया पर वायरल हो रही है और आज ह इसका भी खुलासा करेंगे देखिए रिपोर्ट न्यूज एंकर और जानी मानी हस्ती रोहित सर्दाना जिनका सुभा मिधन हो गया और उनके मिधन के बाद से ही उनसे चुड़ी तमाम खबरे सामने आने लगे रोहित सर्दाना जिनोंने सबसे पहले ताल ठोक के विवाद शो को होस्ट किया था जो की जी नियूस पर आता था जिसमें समाजिक मुद्दों पर सवाल उपते थे और इस वक्त वो हिस्सा थे आस तक का जहां पर वो दंगल शो को होस्ट करते थी पता दे कि रोहित सर्दाना की इनी अच्छे कामों को देखते हुए गणेश विध्यारती पुरसकार से उन्हें सम्मानित भी किया गया था रोहित सर्दाणा जो पत्रकारिता में अपनी पहर्चान बना चुके थे और लोग रोहित सर्दाना को अपना आदर्श मालते तेỏी आज हम रोहित सर्दाणा से जुड़ी, कुछ ऐसी बातें आपको बताएंगे और साथ ही उनकी संपत्ती पर भी करेंगे खुलासा कि आखिर उनके निधन के बार कित्ती संपत्ती वो अपने परिवार के नाम पर जोड़ कर चले गए रोहित सर्दाना जिंता जन 22 सितंबर को हर्व्याना की एक कुरुक्षेत्र में हुआ था रोहित सर्दाना की पत्ली का नाम प्रमिला दिक्षित है रोहित और प्रमिला की दो बेठा भी है रोहित सर्दाना अक्सर अपनी बेठी और पत्ली के साथ सोची मीडिया पर तस्वीरों को शेर क्या करते थी रोहित सर्दारा ने अपनी स्कूली शिक्षा खुरुक्षेत्र से ही पूरी की स्कूली शिक्षा पूरी करनी के बाद रोहित सर्दारा ने आगे की पढ़ाई करनी की सोची और वो फिसार चले गए रोहित सर्दाना ने गुरु जंबेश्वर युनिवर्स्टिती से रेजूशन की डिग्री हासल की इसके बाद उन्होंने मास कॉम्निकेशन में भी डिग्री हासल की जो की मास्टर्स में थी रोहित सर्दाना ने अपनी करियर की शुरवाई रेडियो स्टेशन पर नोक्री करकर की थी ते भाद रोहित सर्दाना के सिटी केवल में काम करने का मौका में लेकिन वो कुछ पड़ा करना चाहते ही असी में रोषिच सर्दाना की सबसे पहले टीवी नेटवर्ग के साथ इंटर drills क काम करने का हमाका मिला था जिसके बाद D uh. Netsup me, Ba стал tér ε doubles एंकर के तौर पर drainage सर्दाना नी काम करना शुदू किया था इस दोरान रोही सर्दाना का ट्रांसफर हैत्राबाद में किया गया था हैत्राबाद में रोही सर्दाना ने इतना अच्छा काम किया कि उन्हें टीवी पर एंकरिंग करने का मौका भी मिला बस यही से रोही सर्दाना का करियर उचाईयों पर चर्णने लगा जिसके बार रोहित सर्दाना एक टीवी एंकर के गूप में सामने आये रोहित सर्दाना ने साल 2004 सहारा के साथ उड़ गए सहारा में दो साल रोहित सर्दाना ने जीनियूस में संपादक के तौर पर काम करना शुरू किया जीनियूस में काम करने के दोना रहित रोहित सर्दाना को परे देश ये पहचान में लिए क्रिकेट का खास नौलेज नहीं होने के बापसूर भी रोहित सर्दाना ने क्रिकेट पर अधारित कई शूज भी किये थे Zee News में रोहित सर्दाना को डिबेट शो ताल ठोक के काफी ज़ादा फैंस पसंद करते थे इस शो में रोहित सर्दाना अक्सर देश सी जुड़े मुद्दों पर लोगों के साथ डिबेट किया परते थे अधादे कि साल 2017 में रोहित सर्दाना ने Zee News को छोड़कर आस्तक का चैनल जोइन कर लिया आस्तक पर रोहित सर्दाना का डिबेट शो तंकल भी काफी ज़ादा पॉपलर हुआ रोहित सर्दाना आज भी आस्तक से ही जुड़े हुए थे अब हम आपको बताएंगे रोहित सर्दाना को मिलने वाले पुरसकार रोहित सर्दाना को पत्रकारिता जगती उनके योगतान के लिए बेस्ट नियूस एंकर एवोर्ट से सम्मानित किया गया रोहित सर्दाना को माधर च्योती सम्मान से भी नवाजा गया था रोहिज सर्दाना को सैंसोई बेस्ट नियूज प्रोग्राम एवार्ड से भी सम्मानित किया चाच चुका है आपको बता दे की अब हम आप से बात करेंगी रोहिज सर्दाना से जूरी कॉंट्रवर्सी को लेकर संजलीला भंसाली की फिल्म पद्मावति को लेकर हुए विवाद के दौरान रोहिज सर्दाना ने एक टिपनी की थी जिसके बाद सोशल मीडिया पर कॉंट्रवर्सी छिड़ कई थी तरसल रोहिज सर्दाना ने इस दौरान कहा था कि अभी व्यक्ति की अज़ादी फिल्मों का नाम सेक्सी दूर का सेक्सी राधर रखने में ही क्या है क्या आपने कभी सेक्सी फातिमा सेक्सी आईशा या मेरी जैसे नाम सुने हैं फिल्मों के रोहिज सर्दाना की स्टिपनी को लेकर देश भर में फिरोध छड़ गया लोग इस ट्रीट को लेकर कई सारी बाते करने लगे और कई सारी धंकिया भी मिलने लगे थी रोहिज सर्दाना को इस ट्रीट के बाद जिसके बाद रोहिज सर्दाना की पत्नी प्रमिला दिक्षि भी शोशल मीदिया के जरी ही सब के सामने आई और उसके बाद उन्होंने शोशल मीडिया पर सबके सामने बताया कि किसदा की तरह इस ट्वीट गत्त तरीके की धमक्या मिल रही है और मेरा मतलब इस ट्वीट को लिखने से किसी के दल को पहुंचाना नहीं था लेकिन अगर फिर भी किसी को मेरे स्ट्वीट के बुड़ा लगा हो तो उसके लिए मैं हाथ चोकर माफी मांगता हूँ लेकिन मैंने इस ट्वीट को जानबूच कर नहीं किया है मैंने सिर्फ किसी और की ट्वीट को यहाँ पर धिल्दी में अनुवाद कर लिखा है तो यह है पूरी खबर रोहित सर्दाना को लेकर जिनके ट्वीट के बाद काफे ज़्यादा कॉंटुवर्सिस छिड़ गई थी अब हम खोलने वाले हैं रास रोहित सर्दाना की संपत्ती को लेकर रोहित सर्दाना जो पहले जिन्यूस में घाम करते थे लेकिन राद मुहों ने आज तक पर घाम करना शुरू कर दिया रोहित सर्दाना की एक महीने की अगर इंकब की बात की जाए तो उनकी एक महीने की तनक्वा साड़े साथ लाग प्रपे थी पीस अप्रेल 2021 को यानि की आज ही के दिन करोना पॉजिटिव आने की वजह से और हाट इटेक आने की वजह से रोहित सर्दाना का दुखद नेथन हो गया जिसके चलते हार कोई रोहित सर्दाना को लेकर कई सारी बाते कर रहा है और उनसे जुड़े कई सारे प्ला से भी सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहे हैं तो ये थी पूरी खबर रोहित सर्दाना को लेकर जो एक महीने में साड़े साथ लाग प्रपे कमाते हैं इसका मतलब उनकी सालाना इंकम एक करोड रुब की करीब जाती थी तो यह है पूरी ख़बर रोही सदाना की संपत्ते को लेकर जहां पर वो अपने परिवार अपने बच्चों के लिए एक अच्छा घर अच्छे पैसी अच्छी संपत्ती अपने परिवार और बच्चों के लिए छोग कर गई है नेक्स ना लाइप सिराश्णू की रिपॉर्ट तो यह भी आज की हमारी स्पेशल रिकोर्ड जिसमें रोही स्दाना की संपत्ती से लेकर उनकी सैलरी तब सब कुछ किया हमने खुलासा और साथ उनके परिवार उनकी जीवनी को लेकर है आज की लिए सब्सक्रता है मुझे देजे साब्सक्रता है